नमस्ते विद्यार्थी मित्रों, GUJARATI MEDIUM subject Hindi semester two, कक्षा आठ, इकाई आठ, हंसना मना है, जिसका प्रकार है चुटकुले। तो विद्यार्थी विद्यार्थी मित्रों, यहाँ पर चुटकुले दिए गए हैं। चुटकुले के बारे में थोड़ी माहिती जानेंगे। चुटकुले हास्य एवं व्यंग्य विनोद का एक सशक्त माध्यम है। चुटकुले का प्रमुख गुण यह होता है कि उनका स्वरूप छोटा और संवाद छोटे छोटे होते हैं। चुटकुले पढ़ने और सुनने में से हमारा तनाव दूर हो जाते हैं। इस दृष्टि से चुटकुला तनाव दूर करने का सशक्त माध्यम है। चुटकुले चुटकुले हास्य विनोद का सशक्त माध्यम है। चुटकुले का प्रमुख गुण यह होता है कि उनका स्वरूप छोटा, संवाद भी छोटे छोटे होते हैं। चुटकुले पढ़ने और सुनने से जो तनाव, जो दुख दर्द है वो दूर होते हैं। थोड़े थोड़ी देर बाद हम अपने सारे दुख को भूलकर सारे दुख को भूलकर हंसने में हंसने लगते हैं। इस दृष्टि से चुटकुले तनाव दूर करने का सशक्त माध्यम है। चुटकुले से हमारा मन खुश हो जाता है, इसलिए चुटकुले सुनने चाहिए। तो आगे हम चुटकुले देखेंगे। पहला है, चूहा हाथी के पास गया और बोला, हाथी दादा हाथी दादा, क्या आप मुझे आपकी लुंगी दो दिन के लिए दोगे? हाथी ने कहा, तुम इसका क्या करोगे? चूहा ने कहा, मेरे बेटे की शादी है, उसमें तंबू लगाना है। इस प्रकार दूसरा है, पता नहीं लोग महीनों बिना नहाए कैसे रहते हैं, मुझे तो अट्ठाईसवें दिन ही खुजली होने लगती है। तीसरा है, ग्राहक आपके पास टूथ ब्रश है? दुकानदार ने कहा, ब्रश नहीं है, पेस्ट है। ग्राहक, अच्छा आपके पास पाउडर होगा? दुकानदार, पाउडर नहीं है, क्रीम है। ग्राहक ने कहा, क्रीम नहीं चाहिए, टॉर्च मिलेगी? इस प्रकार आगे दुकानदार ने कहा, वह तो कल ही खत्म हो गई, मोमबत्ती है। ग्राहक ने कहा, खैर ताला तो होना ही चाहिए। दुकानदार है दो? ग्राहक जी नहीं, उसे अपनी दुकान पर लगाकर आप घर पर आराम कीजिए। इस प्रकार चौथा है, चुन्नू, जहाँ ज़्यादा बारिश होती है वहाँ क्या पाया जाता है? छाता। पांचवा है, तीन दोस्त आपस में गपशप कर रहे थे। तीन दोस्त है वो इकट्ठे होकर आपस में बातें कर रहे थे। गपशप यानी बातें करना। प्रश्न हुआ कि किसी दिन सोकर उठने पर हमको यह पता चले कि हम लखपति बन गए तो हम क्या करेंगे। तीनों मित्र है वो आपस में बातें कर रहे हैं कि हम लखपति बन गए तो हम करेंगे क्या। एक ने कहा, हम तो सीधे पेरिस जाएंगे और खूब मज़े करेंगे। एक है पेरिस घूमने की बात करता है और खूब मज़े करने की बात करता है। दूसरे ने कहा, मैं किसी लाभप्रद कारोबार में रुपया लगवाऊंगा। अगर मुझे पैसा मिला तो मैं किसी लाभप्रद कारोबार, मुझसे लाभ मिलता हो ऐसे कारोबार में मैं अपने रुपये लगवाऊंगा। तीसरा बोला, मैं तो फिर सोने की कोशिश करूंगा और तब तक सोता रहूंगा जब तक करोड़पति न बन जाऊं। छठा है, भूत, वर्तमान और भविष्य से तुम क्या समझते हो? जी मेरे दादाजी भूत, मेरे पिताजी वर्तमान और मेरे मैं उनका भविष्य हूँ। इस प्रकार चुटकुले में बातें की गई है। सातवां है प्रश्न, रेल किराया इतना अधिक बढ़ जाने पर भी यात्रियों की संख्या में वृद्धि हो रही है, इसका कारण बताइए। उत्तर है, इसका कारण यह है कि हर आदमी यही सोचता है कि अगले साल किराया किराया और बढ़ जाएगा, इसलिए अभी यात्रा कर ली जाए। आठवां है, शिक्षक ने सभी छात्रों को घास खाती हुई गाय का चित्र बनाने को कहा। सभी छात्र चित्र बना रहे थे। कल्पेश ने अपना पन्ना कोरा छोड़ दिया। शिक्षक ने कहा, कल्पेश इस चित्र में घास कहाँ है? कल्पेश ने कहा, घास तो गाय खा गई। शिक्षक ने कहा, अच्छा तो गाय कहाँ है? कल्पेश ने कहा, वह तो घास खाकर चली गई।
इस प्रकार नौवा है, चुन्नू ने कहा, मम्मी से ज़्यादा मुझे पापा का चाटा पसंद है। क्यों? क्योंकि पापा के प्रति चाटा पाँच रुपये देते हैं। चाटा देने के प्रति पापा है जो पाँच रुपये देते हैं। इस प्रकार यहाँ चुटकुले पूरे ख़त्म होता है। इसके बाद विद्यार्थी मित्रों, आपको चुटकुलों में समझ में आया होगा। उसके बाद अभ्यास है, तो अभ्यास में आपको पांच चुटकुले बनाकर अपनी हिंदी की कॉपी में लिखना है। स्वाध्याय का प्रश्न है तो उसमें मातृभाषा में अनुवाद करना है, यानी मातृभाषा यानी गुज हिंदी का गुजराती में अनुवाद करना है। दूसरा प्रश्न है, राष्ट्रभाषा में अनुवाद कीजिए। ये गुजराती पैराग्राफ आपको हिंदी भाषा में अनुवाद करना है, हिंदी में अनुवाद करना है। इस प्रकार यह पाठ यहाँ पूर्ण होता है।